Hello students of class 5, welcome to online class of Balangir Public School. Student, आज हम पढ़ेंगे rimjhim बुक का चैप्टर 8, वे दिन भी क्या दिन थे, वे दिन भी क्या दिन थे। ठीक है, तो शुरू करते हैं। देखो, घटना महत्वपूर्ण थी वरना कुम्मी अपनी डायरी में उसे क्यों लिखती। अपनी डायरी में उसने 17 मई सन 2155 की रात को लिखा, आज रोहित को सचमुच की एक पुस्तक मिली है। तो देखो, ये दिया है, ये बात दिया है लगभग आज से 150 साल के बाद की बात दी गई है। तो कुम्मी है जो वो डायरी लिख रही है, कब? 17 मई सन 2155 को, को की रात को। ठीक है, तो वो लिख रही है कि आज रोहित को सचमुच के पुस्तक मिली है। वह पुस्तक बहुत पुरानी थी। कुम्मी के दादा ने बताया था कि जब वे बहुत बहुत छोटे थे तब उनके दादा ने कहा था कि उनके ज़माने में सारी कहानियाँ कागज़ पर छपती थी और पढ़ी जाती थी। पुस्तक, पुस्तकों में पृष्ठ होते थे जिन पर कहानियाँ छपी होती थी और हर पृष्ठ पढ़ने के पश्चात दूसरा पृष्ठ पलटकर आगे पढ़ना होता था। सारे शब्द स्थिर रहते थे, चलते नहीं थे जैसे आजकल पर्दे पर चलते हैं। तो वो उसमें लिख रहे थे कि वो पुस्तक जो रोहित को मिला वो पुस्तक बहुत पुरानी थी और कुमी के दादा ने बताया था कि उनके दादा कह रहे थे, बता रहे थे कि उनके ज़माने में सारी जो है कहानियाँ हैं जो वो छपती थी और पढ़ी जाती थी और पुस्तकें जो थे वो वहाँ पे उसमें पृष्ठ थे जो पेज थे। तो पेज, एक पेज पढ़ने के बाद फिर दूसरा पेज पलटना पड़ता था, जैसे कि आजकल, आजकल हम पढ़ रहे हैं। तो वहाँ पे जो सारे सब स्थिर रहते थे, मगर मतलब कि चलते नहीं थे, जैसे कि आजकल के पर्दे पर चलते हैं। तो रोहित ने कहा था, कितनी पुस्तकें बेकार जाती होंगी, एक बार पढ़ी और फिर बेकार हो गई। अब तो हमारे टेलीविज़न के पर्दे पर ना जाने कितनी पुस्तकें की, पुस्तकों की सामग्री आ जाती है और फिर भी वह पुस्तक नई की नई रहती है। तो फिर रोहित ने, रोहित कहा था, वो कह रही है कि रोहित ने कहा था कि कितनी पुस्तक बे, पुस्तकें बेकार जाती होंगी, तो एक बार पढ़ लिया तो फिर वो पुस्तक तो पुरानी हो गई, बेकार हो गई। तो हमारी वो बता रहा है कि ऐसे आ, हमारे जैसा नहीं है कि टेलीविज़न पर आ, जो है पर्दे पर आता है पुस्तकें आता है और उसको पढ़ पढ़ने के बाद भी वो नई की नई रहती है। कुम्मी ने भी रोहित की हाँ में हाँ मिलाई। फिर पूछा तुम्हें वह पुस्तक कहाँ मिली? तो कुमी रोहित के रोहित जो बोल रहा था उसके हाँ में हाँ मिला रही थी और फिर पूछने लगी कि तुम्हें वो पुस्तक कहाँ मिली? रोहित ने बताया अपने घर में एक पुराना डिब्बा कहीं दबा पड़ा था, उसी को फेंक रहे थे कि उसमें से ये पुस्तक मिल। उसमें क्या लिखा है? स्कूल के बारे में लिखा है। स्कूल? कुम्मी ने प्रश्न किया। तो वो रोहित के पूछता है कि तुम्हें ये पुस्तक कहाँ मिली? तो वो बोल बोल रहा बोला कि पुस्तक एक पुराना डिब्बा में डिब्बा जो पड़ा हुआ था उसमें ये पुस्तक उस मिली। फिर वो पूछती है रोहित से कि उसमें क्या लिखा था? तो रोहित बताता है कि उसमें स्कूल के बारे में लिखा था। तो फिर आश्चर्य होके कुमी पूछती है स्कूल के बारे में? तो उसके विषय में लिखने को है ही क्या? हर विद्यार्थी के घर पर एक मशीन होती है जिसमें टेलीविज़न की तरह का एक पर्दा होता है। रोज़ नियमित रूप से उसके सामने बैठकर हम वह सब याद करना होता है। तो वो बोल रहा है कि स्कूल के बारे में क्या लिखना है? तो देखो बच्चों, ये दिया है, ये जो स्टोरी दिया है, ये आज से लगभग डेढ़ सौ साल की बाद की स्टोरी है। तो उस वो बोल रही है इसीलिए कि ये स्कूल के बारे में क्या बताना है, ये तो हर विद्यार्थी के घर में रहता है। तो टेलीविज़न जो रहता है उसके सामने बैठ जाओ और फिर उसमें जो भी आता है उसको याद करना पड़ता है। वह सब याद करना होता है जो वह मशीन हमें बताती है। सारा गृह कार्य करके दूसरे दिन उसी मशीन में डाल देना होता है। हमारी गलतियाँ बताकर फिर वह हमें समझाती है। एक विषय पूरा होने पर वही मशीन हमारी परीक्षा लेकर हमें आगे बढ़ना पढ़ाना आरंभ कर देती है। कहते कहते कुम्मी थक गई थी। तो कुम्मी बोलती है कि स्कूल के बारे में क्या बताना है, वो तो हर विद्यार्थी के घर में होती है। तो क्या है वो कि मशीन मशीन टेलीविज़न है, उसके सामने बैठकर वो जो भी होमवर्क देता है उससे करते हैं। जो भी फिर हमारी गलतियाँ होते है होती है फिर उसको बताकर हमें वो समझाती है। फिर हमारी परीक्षा लेकर हमें आगे बढ़ पढ़ाने पढ़ाना आरंभ कर देती है। ये सब कुम्मी ने रोहित से कही। फिर अंत में बोली, कितना उबाऊ होता है ये सारा स्कूल का काम। रोहित मुस्कुराते हुए उसकी बातें सुनकर, सुन रहा था। अरे बुद्धू, जैसे स्कूल का वर्णन इस पुस्तक में है, वह इसमें भिन्न होता है, होता था। इससे भिन्न होता था। इसमें तो उन स्कूलों के बारे में लिखा है जो सदियों पहले होते थे। तो रोहित फिर उसको कुमी को बताता है कि अरे तुम जो जिस स्कूल की बात कर रहे हो, ये पुस्तक में ये नहीं है। तो इसमें एक भिन्न होता, उसमें इसे, इसमें एक भिन्न होता है। तो उसमें क्या होता है, ये जो लिखा है स्कूल के बारे में, ये सदियों पहले होते थे। कुमी ने मन कुमी के मन में कुछ उत्सुकता जगी, बोली, फिर भी उनके यहाँ मशीन के बने अध्यापक तो होते ही होंगे। फिर कुम, कुमी बोली, अध्यापक कैसे होंगे? अध्यापक भी मशीन से बने होंगे। कुमी को याद आया कि एक बार जब उस, उससे भूगोल में रोज़ वही गलतियाँ होने लगी थी तो उसकी माँ ने मोहल्ले के अध्यक्ष को बुलाया था। तब एक आदमी आया था और उसने उस मशीन को के पुर्जे पुर्जे अलग कर दिए थे। तब उसने मन ही मन ये बनाया था कि वह आदमी इस बोर करने वाला अध्यापक को पुनः जोड़ न पाए तो उसे हमेशा के लिए छुट्टी मिल जाए। फिर यहाँ पे दिया देखो, जो कुमी रोहित से पूछता है कि, पूछती है कि वो मशीन के अध्यापक थे क्या? तो फिर कुमी को याद आया कि एक बार उसकी जो मशीन है, उसका कंप्यूटर है, उसको वो ख़राब हो गया था। तो तो उसकी मम्मी ने फिर क्या एक गली उनके मोहल्ले में जो रहते थे, वो एक आदमी को बुला लाए थे और वो मशीन के जो पुर्जे पुर्जे अलग कर दिया था और उसको फिर फिर सजाया था। तो वो सोच रही थी, मन ही मन सोच रही थी कि वो उसी, उस मशीन को जोड़ ना पाए। तो उस जोड़ ना पाए इसलिए उसको, इसके लिए उसे, जिसके लिए उसे छुट्टी मिल जाए। लेकिन उस आदमी ने मशीन को फिर से जोड़कर उसकी माँ को बताया था, गल, लगता है मशीन के भूगोल की चक्की में कुछ तेज़ रफ्तार थी, सो अब की लड़की के लिए उसे समझना कठिन हो गया था। मैंने अब उसकी गति कुछ धीमी कर दी है, सो आशा है अब ठीक रहेगा। तो कुमी सोच रही थी कि ये मशीन ठीक ही ना हो तो उसको, उसे छुट्टी मिल जाए, लेकिन वो आदमी उस मशीन को फिर ठीक कर दिया और कहा कि इसका रफ्तार थोड़ा तेज़ हो गया था, जो कि उसे समझना, उस उनकी लड़की का जो सवाल है उसको समझना कठिन हो गया था, फिर मैंने उसको ठीक कर दिया है।
और कुमी को उसी समय भूगोल का सबक सिखाने बैठ जाना पड़ता था। मन ही मन वह उस मशीनी अध्यापक को कोसती रही थी। तो जब वो मशीन ठीक हो गया तो उसी समय उसको पढ़ना, पढ़ने बैठ जाना पड़ता था। तो वो फिर मन ही मन उसको कोसती, बोल कोसती कि ये क्यों ठीक हो गया, फिर मुझे पढ़ना पड़ेगा। तभी रोहित ने कुमी के सोचने के सिलसिले को तोड़ा। बोला, हाँ तब अध्यापक तो होते थे, परंतु मशीन नहीं, स्त्रियाँ और पुरुष होते थे। तो वो जब सोच रही थी उसके फिर रोहित ने उसके, उसको जो सोचने के सिलसिला को तोड़कर बोला, हाँ उस समय अध्यापक तो होते थे, पर परंतु मशीन नहीं थे, वो स्त्रियाँ और पुरुष, जो कि अफसर मैडम जो होते हैं वो स्त्रियाँ पुरुष होते थे। क्या कहा, कहीं कोई स्त्री या पुरुष इतने सारे विषय हमें सिखा सकता है? तो फिर कुमी आश्चर्य होकर बोली, कोई स्त्री या पुरुष इतने सारे हमें टॉप जो सब्जेक्ट होते हैं, विषय हमें क्या सिखा सकते हैं? तो क्यों नहीं, ये वह बच्चों को सारे विषय समझाते थे, गृह कार्य देते थे और प्रश्न पूछते थे। अध्यापक बच्चों के घर नहीं जाते थे, बल्कि बच्चे एक विशेष भवन में जाते थे जिसे स्कूल कहते थे। तब रोहित बोल बोलता है कि क्यों नहीं, सारे वो, वो बच्चों को जो स्त्री पुरुष वो जो टीचर होते थे वो सारे विषय समझाते थे, वो गृह कार्य उसे गृह कार्य भी देते थे और प्रश्न भी पूछते थे। वो सारे अध्यापक जो हैं वो घर, बच्चों के घर नहीं जाते थे, बल्कि बच्चे जो हैं एक विशेष भवन में जाते थे जिसको कि स्कूल बोलते थे। कुमी का अगला प्रश्न था, तो क्या सब बच्चे एक समय में एक जैसी ही चीज़ें सीखते थे? हाँ, एक आयु के बच्चे एक साथ बैठते थे। तो ये सुनकर कुमी फिर पूछती है, तो क्या सारे बच्चे एक समय में एक जैसी ही चीज़ें सीखते थे? तो रोहित बोलता है कि हाँ, जो कि एक ही आयु मतलब एक ही एज के सारे बच्चे एक साथ बैठते थे। लेकिन माँ कहती है कि मशीनी अध्यापक हर बच्चे की समझ के अनुसार पढ़ाता है, फिर पुराने ज़माने में ये कैसे संभव होता था? फिर वो बोलती है कि जो मशीनी अध्यापक हैं वो हर बच्चे के समझ के अनुसार पढ़ाते हैं, पढ़ाता है जो। फिर ये पुराने ज़माने में, पुराने ज़माने में जो कि स्त्री पुरुष जो अध्यापक थे वो कैसे पढ़ाते थे? सारे बच्चे को के समझ सारे बच्चे को एक साथ कैसे समझा कर पढ़ाते थे? तब वे लोग इस प्रकार नहीं करते थे। रहने दो, तुम्हारी इच्छा नहीं है तो मैं वह पुस्तक तुम्हें नहीं दूँगा। तो फिर आ, क्या रोहित बोलता है कि ठीक है तुम आ, अगर तुम्हें इच्छा नहीं है तो तुम्हारी इच्छा नहीं है तो मैं ये पुस्तक तुम्हें नहीं दूँगा। कुम्मी झट बोली, नहीं नहीं, मैं उसे पढ़ना चाहूँगी कि तब स्कूल कैसे होते थे, कितने अजीब अजीब बातें जानने को मिलेंगी। तब जब रोहित बोलता है नहीं दूँगा तो फिर कुम्मी झट से बोलती है कि नहीं नहीं, मैं ये पढ़ना चाहूँगी, मैं देखूँगी कि कितने अजीब अजीब बातें क्या क्या बातें वहाँ पे लिखी है। इतने में अंदर से माँ की आवाज़ सुनकर कुम्मी बोली, लगता है सबक का समय हो गया है। तो इतने में क्या हुआ, कुम्मी के माँ की आवाज़ आई अंदर से, तो वो उस वो बोली कि फिर लगता है कि सबक का समय पढ़ने का टाइम हो गया। रोहित भी उठा और अपने घर की ओर चला गया। कुम्मी अपने घर की ओर चली गई। अंदर मशीन आगे का सबक देने को तैयार थी। मशीन की से आवाज़ आने आरंभ हो गई। आज सबसे पहले तुम्हें गणित सिखाना है, कल का होमवर्क छेद में डालो। तो वो फिर क्या हुआ, वो रोहित भी उठकर चला गया और कुम्मी भी अपने घर चली गई। तो वो फिर जो है अंदर से मशीन जो है कंप्यूटर जो मशीन वो सबक देने के लिए तैयार थी। तो उसमें आवाज़ आई कि आज हम गणित पढ़ेंगे, तो जो होमवर्क दिया है वो छेद में डालो। कुम्मी ने वैसा ही किया। वो सोच रही थी कि कितने अच्छे होते होते होंगे वे पुराने स्कूल जहाँ एक ही आयु के सारे बच्चे हँसते खेलते कूदते स्कूल जाते होंगे और पढ़ाने वाले पुरुष और स्त्रियाँ हो होते होंगे। तो फिर कुम्मी वो मशीन के सामने बैठकर सोचने लगी कि कितने अच्छी होंगी, कितने अच्छे होंगे वो पुराने ज़माने के स्कूल जो है, उसमें जो है सारे बच्चे जो एक साथ पढ़ रहे हैं, एक ही आयु के, एक ही एज के होंगे, खेलते कूदते होंगे, स्कूल जाते होंगे, वहाँ पे पढ़ाने वाले स्त्री पुरुष होंगे, तो कितना अच्छा रहता होगा। इतने में मशीन से स्वर आना आरंभ हो गया था और पर्दे पर चलते हुए अक्षर एवं अंक आने शुरू हो गए थे। तो कुम्मी ये सोचते सोच सोचती रही, तभी मशीन में से आवाज़ आने लगी थी, स्वर आने लगी थी और वहाँ पे अक्षर भी आने शुरू हो चुके थे।
और कुमी सोच रही थी कि तब स्कूल जाने में कितना आनंद आता होगा, कितने खुश रहते होंगे सारे बच्चे। फिर क्या है, कुमी वही सोच रही थी कि पुराने ज़माने में कितने अच्छे लग रहे होंगे, कि, कितना आनंद आता होगा। सारे बच्चे जो एक साथ स्कूल जाते होंगे, एक साथ खेलते कूदते होंगे, खुश रहते होंगे सारे बच्चे। तो बच्चों, ये हो गया हमारा चैप्टर एट का वे दिन भी क्या दिन थे।